साथमी अध्याय का महात्मय बहुत धन कमाया किन्तु न तो कभी पितरों का तरपण किया और न देपताओं का पूजन ही वह धनो पारजन में दतपर होकर राजाओं को ही भूज दिया करता था एक समय की बात है उस ब्राम्हन ने अपना चौथा विभा करने के लिए पुत्रों और बंधूं के साथ यात्रा की मार्ग में आधी राद के समय जब वह सो रहा था तब एक सर्प ने कहीं से आकर उसकी बाह में काट लिया उसके काटते ही ऐसी अवस्था हो गई कि मनी, मंत्र और और औशधी आधी से भी उसकी शरीर की रक्षा असाध्य जान पड़ी तद पश्चात कुछी इक्षणों में उसकी प्राण पखेरो उड़ गए और वह प्रेत बना फिर बहुत समय के बाद वह प्रेत सर प्योनी में उत्पन हुआ उसका चित धन की वासना में बंधा था उसने पूर्व बृत्तांत को समरण करके सोचा मैंने घर के बाहर करोणों की संख्या में अपना जो धन गाड रखा है उससे इन पुत्रों को वंचित करके स्वयम है उसकी रक्षा करूंगा साब की योनी से पीडित होकर पिता ने एक दिन स्वपन में अपने पुत्रों के समक्ष आकर अपना मनुभाव बताया तब उसके पुत्रों ने सवेरे उठकर पड़े विस्मय के साथ एक दूसरे से स्वपन की बातें कहीं उन में से मजला पुत्र कुदाल हाथ में लिये घर से निकला और जहां उसके पिता सरप्योनी धारन करके रहते थे उस स्थान पर गया यद्यपी उसे धन के स्थान का ठीक ठीक पता नहीं था तो भी उसने चिन्हों से उसका ठीक निश्चे कर लिया और लोभ बुद्धी से वहां पहुँचकर बांबी को खोधना आरंभ किया तब उस बांबी से बड़ा भयानक सांप प्रकट हुआ और बोला ओ मूढ तू कौन है किसलिए आया है यह बिल क्यों खोध रहा है किसने तुझे भेजा है यह सारी बातें मेरे सामने बता पुत्र ने कहा मैं आपका पुत्र हूँ मेरा नाम शिफ है मैं रात्री में देखे हुए सुअपन से विस्मित होकर यहां का सुवरण लेने के कौतुहल से आया हूँ पुत्र की यहवानी सुनकर वह सांप हस्ता हुआ उच्च स्वर से इस प्रकार स्पष्ट वचन बोला यदी तु मेरा पुत्र है तो मुझे शीक्र ही बंधन से मुक्त कर मैं अपने पूर्व जन के गाड़े हुए धन के ही लिए सर प्योनी में उत्पन हुआ हूँ पुत्र ने कहा पिता जी आपकी मुक्ती कैसे होगी इसका उपाई मुझे बताईए क्योंके मैं इस रात में सब लोगों को छोड़ कर आपके पास आया हूँ पिता ने कहा बेटा गीता के अमृत मैं सप्तम अध्याय को छोड़ कर मुझे मुक्त करने में तीर्थ, दान, तप और यग्य भी सर्वता समर्थ नहीं है केवल गीता का सात्मा अध्याय ही प्राणियों के जरा मृत्यु आदी दुखों को दूर करने वाला है पुत्र, मेरे श्राद के दिन गीता के सप्तम अध्याय का पाठ करने वाले ब्राम्हन को श्रद्धा पूर्वक भोजन कराओ इससे निसंदेह मेरी मुक्ती हो जाएगी वत्स अपनी शक्ती के अनुसार पूर्ण श्रद्धा के साथ निर्व्यसी और वेद विद्या में प्रवीन अन्य ब्राम्हनों को भी भोजन कराना सर्प्योनी में पड़े हुए पिता के ये वचन सुनकर सभी पुत्रों ने उनकी आज्या अनुसार तथा उससे भी अधिक किया तब शंकुकरण ने अपने सर्प शरीर को त्याग कर दिव्यदे धारण किया और सारा धन पुत्रों के अधीन कर दिया पिता ने करोडों की संख्या में जो धन उनमें बांट दिया था उससे वे पुत्र बहुत प्रसन हुए उनकी बुद्धी धर्म में लगी हुई थी इसलिए उन्होंने बाबली, कुवां, पोकरा, यग्य तथा देव मंदिर के लिए उस धन का उपयोग किया और अनिशाला भी बनवाई ततपश्चात, साथमें अध्याय का सदा जब करते हुए उन्होंने मोक्ष प्राप्त किया हे पारवती, यह तुम्हें साथमें अध्याय का महात्म बतलाया जिसके श्रमन मात्र से मानव सब पातकों से मुक्त हो जाता है हरियोम